हेलो गाईज कैसे हैं आप लोक होपसों आपने आपको दाउनलोड करना चाहिए या नहीं करना चाहिए हम लोगो तो दोस्तों सारी चीज़ें इस वीडियो में कबर करने वाला उस update में हमें क्या क्या नए features देखने को मिलने वाले हैं और क्या आपको updated होने वाले हैं आप उस update के साथ तो दोस्तों बहुत आप information में इस वीडियो में cover करने वाला हूँ तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा important होने वाली है और वीडियो को अभी तक आपने like नहीं किया तो like क Instagram का जो एक बोला जाए कि importance वो क्या है वो अभी आपको इसी वीडियो में आगे बताने वाला हूँ क्योंकि दोस्तों आप लोग Instagram पर मेरे से directly चुड़ सकते हैं आप मुझे directly मुझे अपनी problems को बता सकते हैं आपको कोई भी issue रहता है या कोई update बताना होता है तो आप बता स है और अब आप देख पा रहोंगे यह दो इसकी आप देखी जहाँ पर c.06 का जो अपडेट है बन प्लस नोट टू में आ चुका है तो इसलिए मैं बोलता हूं कि भाई आप मुझे Instagram पर फॉलोगर कर सकते हैं और वहाँ पर आगर कोई issue आता है तो आप मुझे directly contact कर सकते है मैं mostly users के DMs लेता रहता हूं लेकिन दोस्तों अगर आपकी कोई भी problem में genuine problem होती तभी मैं वहाँ पर reply करता हूं और दरवाज नहीं करता हूं तो दोस्तों यह तो हो गया भाई कि उन्होंने वेज़ा था तो अभी मैं बत कर देता हूं मेरे mobile में कौन सा update है तो वह भी मैं आ official update आ चुका है यह बात गलत नहीं है तो इसलिए मैं आपको बता दू कि भाई यह official update आया हुआ है और यह कब आया हुआ है वह भी मैं इस वीडियो में update करने वाला हूं तो दोस्तों आप देख पा रहोंगे कि यहां पर जो update आया हुआ है वह बारा घंटे पहले आया हुआ है जब मैं वीडियो सूट कर रहा हूं मेरे को update तो सुभई मॉर्निंग में पता चल गया था लेकिन मैं वीडियो सूट अभी लेट कर पा रहा हूं तो दोस्तों आप देख पा रहा हूंगे बारा घंटे पहले में आप अपडेट आया हुआ है देख लीजिए तो यह अप इंड़ोड 12 से related 12.1 में वो इसको fix किया गया है अब दोस्तों देख लेते हैं क्या क्या मिलने वाला है तो दोस्तों यहां पर मिलने वाला है आपको system में देखा जाए तो improve system stability जो आपको lag कर रहा है mobile या और भी इस्टू आ रहे है system से related मता मोबाइल से related तो यहां पर improve होने वाले है fix the occasional issues the call history यह जो second line लिखी है deleted automatically दोस्तों यह बात सही है क्योंकि दोस्तों कई सारे मेरे ऐसे subscribers से उन्होंने मैसेज किया था कि सर हमारी जो call history वो directly delete हो जा रही है तो इसका क्या issue है तो दोस्तों यहां पर इन्होंने fix किया है और third जो point लिखा है update android security page तो इसका आपको पताईए कि यहां पर security page आपको मिल गया है 2022 का जुलाई का उसके बाद camera की भी यहां पर point लिखा हुआ है fixes the issues that ultra study might work abnormally at 4G resolution तो दोस्तों यहां पर camera में भी कुछ ना कुछ improvement देखने को मिलने बाला है तो दोस्तों कुछ ना कुछ आप लोगो यहां पर update में फरक देखने को म mostly मुझे लग रहा है कि भाई इतना जादा परिशान नहीं होंगे camera को लेकर और भी थोड़े जो चीजें इन्होंने fix किये हैं इस update में मेरे को मैं मतलब 100% से और नहीं हूँ कि भाई जो भी problem अभी तक आ रही है अपनको android 12 में वो इस update के आने के पास्त fix हो गई होंगी मैं स क्योंकि दोस्तों इसमें जो update बताई है कि यह changes होने वाले हैं तो मुझे नहीं लगता है इन सब चीजों से हमारा घड़ा भरने वाला है क्योंकि घड़ा पूरा food चुका है पानी उसमें से रसने लगा है और उसमें बहुत सारे issues android 12 में देखने को मिले हैं तो इसलिए आपको देखिए अगर आप android 12 यूजर है android 12 चला रहे हैं तो दोस्तों फिर क्या दिखकता है फिर तो कर सकते हैं इस्टॉल करते हैं तो चीजें अच्छी होंगी बिगार नहीं होंगी अपडेट आता है उसमें कुछ improvement लेकर आता है तो जब आपको खराब चीज तो मिली च खराब चीज तो उसमें थोड़ा से improvement ला सकते हैं नेश्ट अपडेट को करने के लिए तो दोस्तों आप नेश्ट अपडेट कर लेते हैं अपने मुबाइल में तो आपको कुछ और हटकर improvement देखने को मिलेगा आपका lagging problem खतम हो जाए आपका call history वाली issues खतम हो जाते हैं camera का issue खतम हो जाता तो दोस्तों बैल डग आपन 50-70% कवर कर सकते हैं अपनी problems को यहाँ पर recover हो रही है अपन यह समझ सकते हैं कि हाँ update ऐसे आते रहेंगे तो हमारी problems खतम हो जाएगी जो बन प्लस देता था quality वह quality हमें पापस मिल जाएगी तो दोस्तों ऐसी उंबीद अपन करत है तो कुछ भी हो सकता है है ना कोगी वह roll out हो चुका है c.06 का update जिसके mobile को ज़्यादा जरूवत है उसको provide कर आया जा रहा है और जिन्होंने जबसे ज़्यादा report की है log submit की है उनको भी update चल्द चल्द देखने को मिलने वारा है तो के पास भी अगर नहीं आया है यह update तो आ जार नहीं हुई है आप लोग comment जरूर करके बताइएगा और दोस्तों मेरे पास आता ही मैं आपको एक वीडियो ला कर दे दूँँगा भाई कि क्या feedback है मेरा तो दोस्तों इस वीडियो में बचत नहीं मिलता हूं बहुत जल ऐसे ही किसी interesting वीडियो के साथ तब तक लिए द